नमस्ते, मेरा नाम सिद्धांत है और the Lallantop की यात्रा Azamgarh में है। हम लोग कुछ लोगों से मिलजुल के लौट रहे थे तो हमारे साथी ने बताया कि ये जो जगह है इसका नाम Saraimeer है और Saraimeer से नाम से पूछेंगे तो लोग ज़्यादा नहीं बताते हैं। गूगल पे जब सर्च करेंगे मिनी दुबई Azamgarh तो पहला रिजल्ट आता है Saraimeer. जी, Saraimeer को Azamgarh का, यूपी का मिनी दुबई भी कहा जाता है, यानी यहाँ पे कारोबार को लेकर कहा जाता है, यहाँ के लोगों के जॉब प्रेफरेंसेस को लेकर कहा जाता है। और आज इस Saraimeer के कई सारे लोग हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे थोड़ा Saraimeer के बारे में जानेंगे। हम लोग जानेंगे कि Saraimeer इतना मिनी दुबई का नाम क्यों पड़ा, कैसे पड़ा, क्यों कहते हैं, तमाम किस्से कहानियाँ Saraimeer से जो जुड़े हुए हैं, इन सब चीज़ के बारे में थोड़ा बहुत बातचीत किया जाएगा। चुनावी बातचीत करेंगे लेकिन वो बाद में करेंगे, ठीक है। पहले हमको जानना है जगह का इतिहास जानना है, उसके बारे में थोड़ा सा किस्सा कहानी सुनना है। क्या नाम है गुरु आपका? आपसे बातचीत शुरू करें, कोई दिक्कत? आपसे बातचीत, आपसे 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 कोई दिक्कत?
ठीक, नहीं कोई दिक्कत।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम मोहम्मद आदिल।
मोहम्मद आदिल। क्या करते हैं आदिल?
जी, मेरा ट्रैवल्स का काम है।
ट्रेवल्स का काम।
जी,
यार Saraimeer के बारे में मैंने सुना है, जो मैंने पहले कह रहा था, इसको मिनी दुबई कहा जाता है। कहा क्यों कहा जाता है, कहानी क्या है, बताओ जरा सा तो।
उसकी दो वजह हैं।
हाँ,
एक तो यहाँ के लोग बहुत बड़ी तादाद में दुबई रहते हैं, और दूसरे ये है कि दुबई में जो कुछ मिलता है गुड्स और सारी चीज़ें वो आप यहाँ पे ख़रीद सकते हैं आसानी से।
अच्छा अच्छा,
हाँ, उसके अलावा यहाँ पे जो भी चीज़ें हैं वहाँ करेंसी एक्सचेंज करना है या आपको वहाँ की जो चीज़ें हैं, परफ्यूम है, घड़ियाँ हैं, मोबाइल हैं, जो जो भी चीज़ें आपको ज़रूरत की हैं वो यहाँ पे आप आसानी से पा सकते हैं।
हाँ हाँ, तो Azamgarh में शहर में नहीं मिलेगा, पच्चीस किलोमीटर दूर Saraimeer में मिलेगा।
हाँ, Saraimeer में मिलेगा।
अच्छा,
और असल में बहुत पहले से ये ट्रेंड है। और यहाँ पे जो दुकान है ख़ास तौर से आप ये बी एस सी मार्ट आप देख लीजिए, यहाँ पे बाहर से जो भी चीज़ें लोग लेके आते हैं, जैसे कोई आदमी कमाने गया वहाँ से लेके आया, उसको फिर यहाँ पे उस बेच भी देते हैं लाके। ये भी तरीका है एक। एक ये कि अब तो बहुत सारी चीज़ें हैं जब से ओपन मार्केट हो गई है इंडिया की नाइनटीन नाइंटी एट के बाद से ख़ास तौर से, अब तो इंडिया में सारी चीज़ें आ रही हैं आसानी से, पहले नहीं आती थी। तो पहले जो ख़ास तौर से कैसेट है, टेप रिकॉर्डर है, रेडियो है, ये सब चीज़ें इंडिया में नहीं मिलती थी। मैं बात कर रहा हूँ नाइन्टीज़ की, उससे पहले की, तो भी ये चीज़ें यहाँ मिलती थी। और कपड़े हैं ख़ासतौर से जब सिंगापुर लोग रहते थे, ब्रुनाई रहते थे और मलेशिया रहते थे, तो वहाँ से लोग चीज़ें लाते थे, यहाँ बेच देते थे।
इससे पहले लोग बर्मा रहते थे। यहाँ का एक इतिहास है, यहाँ लोग क, कलाम आज़मी।
हाँ, क्या नाम है सर आपका? कलाम। क्या करते हैं सर?
हाँ, मेरा चश्मे का बिजनेस है।
जी सर बताइए।
तो यहाँ पे पहले से, आज से नहीं, सौ साल पहले से यहाँ पे कोई इंडस्ट्रीज़ नहीं है, कुछ नहीं है, आज भी नहीं है।
हाँ हाँ,
आज भी आपको यहाँ का टर्नओवर देखेंगे तो आपका करोड़ों में है दिन का टर्नओवर। मैं कारोबार की बात कर रहा हूँ, दिन का टर्नओवर इतनी छोटी सी बाजार में, हाँ एक दिन का टर्नओवर बता रहा हूँ, करोड़ों में है, लेकिन सुविधा के नाम पे ज़ीरो है।
एक दिन का टर्नओवर बता रहे हैं। अच्छा,
तो उस ज़माने से लोग अपने बल पे कमाने जाते थे, पहले बर्मा जाते थे, फिर बर्मा से शुरू किया लोगों ने।
पहले बर्मा से शुरू किया, कब की बात बता रहे हैं आप लगभग?
ये सौ साल पहले की बात बता रहा हूँ मैं कि लोगों ने हाँ बर्मा जाना शुरू किया, बर्मा ख़त्म हुआ तो फिर सिंगापुर, मलेशिया, उसके बाद गल्फ़ के सारे कंट्री में यहाँ के लोग हैं और इतना रेवेन्यू यहाँ से अर्न करते हैं। सरकार अगर अपना वो बायोडाटा उठा के देखे, बैंकों का वो सारा बायोडाटा देखे, तो आपको समझ में आएगा कि कितना फॉरेन करेंसी आ रही है यहाँ पे, लेकिन उसके नाम पे, सुविधा के नाम पे बिल्कुल ज़ीरो है।
फॉरेन करेंसी का फ्लो बहुत ज्यादा है यहाँ पे,
हाँ, सारे लोग रहते हैं। आप एक गांव में जाएंगे तो घर तो मेरे ख्याल से छूट सकता है, आदमी छूट सकता है, घर नहीं छूटेगा।
मतलब समझा नहीं।
नहीं मतलब इतने लोग बाहर रहते हैं, हर आदमी किसी न किसी कंट्री में आपको गल्फ़ के या सिंगापुर, मलेशिया आपको यहाँ मिल जाएगा।
अच्छा
तो उस वजह से यहाँ पे एक नाम है कि दुबई, यहाँ सारी चीज़ें पहले से मिल जाती थी, लेकिन अब वो सारी चीज़ें ख़त्म हो गई हैं। अब ऐसा नहीं है, अब ये हो गया है कि लोग जाते हैं बम्बई, दिल्ली, लखनऊ, हर जगह बिजनेस है हमारा, लेकिन यहाँ सुविधा के नाम पे आप देखेंगे तो एक छोटा सा हॉस्पिटल नहीं है यहाँ पे।
अच्छा, सुविधा के नाम पर हम लोग दो मिनट बाद बात कर लेंगे, ठीक है।
जी।
मतलब मैं मैं मैंने जैसे पहले कहा कि मुझे जगह को जानना है पहले। जैसे अभी आदिल ने बताया कि चीजें मिल जाती हैं, तो क्या क्या मिल जाता है Saraimeer में, कौन बताएगा? आप बताएंगे Saraimeer में क्या क्या खरीदने में, क्यों खरीदने पे क्या क्या आ जाए?
खरीदने के मतलब जैसे कपड़े का काम है, कपड़ा जो अच्छे से अच्छा आपको यहाँ मिल जाएगा। और हाँ, इम्पोर्टेड मिल जाएगा।
इम्पोर्टेड, सारा इम्पोर्टेड।
इम्पोर्टेड मतलब कि क्वालिटी, हाँ क्वालिटी जैसे जैसे पूरे इंडिया में कहीं भी यहाँ पे आता है माल, जैसे दिल्ली बॉम्बे से आता है तो यहाँ से परचेजिंग वहाँ से हम लोग जाके करते हैं, ला के यहाँ बेचते हैं।
अच्छा,
और कुछ आइटम जैसे हम लोग फॉरेन गुड्स का है तो अब फॉरेन गुड्स का आइटम तो दिल्ली बॉम्बे में मिलने लगा है, वहाँ से परचेज करके आ जाता है।
अच्छा,
कुछ डायरेक्ट दुबई से भी आता है जी। और हाँ, सब कुछ मिल जाती है।
घड़ी वड़ी ये सब चाहिए चाहिए
और जो चीज़ नहीं रहती अगर आप ऑर्डर करेंगे हम लोग दुबई से मंगवा देते हैं। अगर इंडिया में बॉम्बे में दिल्ली में नहीं मिलेगा दुबई में मिल जाता है।
तो मान लीजिए हमको एक घड़ी चाहिए, मान लीजिए, और मैं आपसे कहूँ तो आप कितने दिन में दे देंगे हमको?
हाँ हाँ, जो और ज़्यादा से ज़्यादा हफ्ता दस दिन लगेगा।
हफ्ता दस दिन में आपको दे देंगे।
हाँ, मगर इस कोविड में आ, आना जाना कम है लोगों का, उसकी वजह से टाइम लग जाता है।
उसकी वजह से टाइम लग रहा है, कोविड की वजह से नुकसान हो रहा है।
हाँ, नहीं तो हाँ, अब इस तरह क्या ट्रैवलिंग करने में आसानी रहती थी। अब इस तरह पी सी आर कराना, R T P C R कराना, तो उसकी वजह से अच्छे खासे लोग आना जाना थोड़ा सा डिस्टर्ब होता है। और उस तरह पहले क्या था कि लोग टिकट लिए यहाँ से, टिकट की वजह क्या है दुबई से यहाँ का टिकट,
अच्छा, आप आप हमको बता रहे थे कि टिकट के दाम का कुछ डिफरेंस बता रहे थे बातचीत शुरू होने के पहले, क्या था वो?
हाँ हाँ टिकट पहले यहाँ पे अगर आप बीस हज़ार रुपये में दुबई चले जाएंगे चले जाएंगे। अब वहाँ पे जैसे हमारे रिलेटिव कोई रहता है तो आने जाने का खर्च कम रहता है। खर्च का मतलब आने जाने का टिकट जो लगना है वही लगता है। और फिर वहाँ हमको रहने का खाने, हाँ अब, अब हमारे रिलेटिव वहाँ है, घर अगर है, कोई दोस्त ताल्लुकात है, यहाँ के लोगों में इतना मोहब्बत है कि हम किसी के यहाँ गए हफ्ता दस दिन रहे और हाँ वहाँ हमारे रहने का खाने का खर्च नहीं आता था, उसकी वजह ट्रैवलिंग करने में आसानी रहती है।
या बस टिकट का दाम लग गया? अच्छा अच्छा,
जैसे कोविड में बहुत सारी कमर्शियल एयरलाइंस बंद हो गई हैं और जो एक फ़्लाइट जेट एयरवेज बंद हुई है उसकी वजह से आम लोगों को बहुत नुकसान हुआ है, क्योंकि वो फ़्लाइट बहुत अच्छा फेयर देती थी। और उसके अलावा अब फेयर डबल हो गया जस्ट, पहले दस हज़ार का था, अब बीस हज़ार का हो गया है सिर्फ जाने का। जितने पहले जाके चले आते थे उतना सिर्फ अब जाने का हो गया है। और उसके अलावा एयरपोर्ट पे होता है एक रैपिड टेस्ट, मेरे ख्याल से दुनिया में कहीं और लगता है कि नहीं, लेकिन इंडिया में उसका साढ़े तीन से चार हज़ार रुपया लेते हैं। आप अगर दुबई जा रहे हैं, इमारात के किसी भी कंट्री में, किसी भी स्टेट में जा रहे हैं, एयरपोर्ट पे फ्लाइट उड़ने से पाँच घंटा पहले रैपिड टेस्ट होता है, वो वहाँ की गवर्नमेंट कंडीशन है। लेकिन यहाँ पे उसका चार हज़ार रुपये R T P C R test का चार हज़ार रुपये यहाँ के एयरपोर्ट अथॉरिटी जो भी जिसके अंडर में एयरपोर्ट है, दिल्ली एयरपोर्ट, लखनऊ एयरपोर्ट, यहाँ बनारस एयरपोर्ट, हर जगह ये पैसा लेते हैं, जिसकी वजह से इतना महंगा हो गया कि अब लोग कम जाते हैं, पहले ज़्यादा जाते हैं।
आप लोग कौन से एयरपोर्ट से यहाँ ट्रैवल करते हैं, बनारस या लखनऊ?
यहाँ बनारस से और लखनऊ से,
बनारस लखनऊ बीच में है तो मतलब कहीं भी चले गए, आइदर वे कहीं चले गए।
हाँ दोनों जगह।
अच्छा, आ, कितने आ, कितने लोग हैं यहाँ से जो दुबई जाते रहते हैं? कौन कौन जाता है दुबई? मतलब मुझे किसी ने बताया कि यहाँ का लगभग हर एक बासिंदा कभी ना कभी दुबई जरूर गया है।
हाँ, वो जाता है सब लोग सर।
ये सच है?
हाँ।
जी जी बिल्कुल।
क्या नाम है आपका?
मोहम्मद जाहिद और शहबाज।
जाहिर जी, जाहिद, ठीक है।
जाहिद जी।
तो जाहिद जी, क्या है यहाँ पे हिसाब किताब? मतलब मैं जानना चाह रहा हूँ, मगर मेरे सामान्य ज्ञान में अगर वृद्धि करना चाहें आप, तो लोग दुबई जाते हैं यहाँ से कितना फ्रिक्वेंसी में जाते हैं? कई कई बार कहा जाता है कि बस मुसलमान ही दुबई जाते हैं, ऐसा है या क्या क्या डिफरेंस है, ये बताइए।
सारे लोग जाते हैं, एकदम एकदम सारे लोग।
सही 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 जो है।
ये खाली कहने की बात है कि खाली मुसलमान जाते हैं, यहाँ पे हिंदू मुस्लिम सारे लोग जाते हैं। और खाली दुबई नहीं, सऊदी में भी अच्छे खासे हिंदू भाई हमारे हैं। सऊदी में जहाँ बताया जाता है, मलेशिया में है, सिंगापुर में है। मतलब आपको Azamgarh के और ख़ासकर Saraimeer के लोग, मुझको जहाँ तक मालूम है कि हर मुल्क में आपको मिल जाएंगे। यहाँ तक कि रशिया में मिल जाएंगे आपको और तुर्की में मिल जाएंगे, कुछ मतलब हर मुल्क में यहाँ के लोग। यहाँ की मेन इकोनॉमिक जो है वो सिर्फ बाहर पे ही डिपेंड है। अगर बाहर डैमेज हुआ तो यहाँ की मार्केट भी डैमेज होना है। Azamgarh जिला, जौनपुर जिला, ये डैमेज हो जाएगा, ये जान लीजिए।
अच्छा
यहाँ कोई इंडस्ट्रियल ना तो कोई गवर्नमेंट का यहाँ पे कोई प्लान है।
अच्छा, आठ और नौ में जो मंदी आई थी, दो हज़ार आठ नौ में जो मंदी आई थी, अगर आप लोग को याद हो तो, उस समय यहाँ पे क्या हुआ था इसमें?
जी जी जी।
यहाँ कोई फर्क नहीं।
यहाँ कोई फ़र्क नहीं पड़ा था। उसकी वजह थी उस टाइम हमारे देखने में डॉक्टर मनमोहन सिंह की जो पॉलिसी थी उस टाइम की, वो पॉलिसी की वजह से इंडिया पर कोई फ़र्क नहीं पड़ा था उस मंदी से। बाहर तो दुबई उबई तो डैमेज हो गए थे।
अच्छा
दुबई का ये हाल हो गया था कि बुर्ज खलीफा उसको शायद मेरी जानकारी में बेचना पड़ गया था। वो तो दूसरी गवर्नमेंट ने, किसी ने वो शायद कुछ कर्ज दिया या क्या है, सऊदी गवर्नमेंट।
अच्छा, पता नहीं, मैं भी मैं मुझे भी नहीं पता।
मैं क्लियर।
मैं आप क्लियर?
पाम जुमैरा का जो प्रोजेक्ट था उनका, जो पाम जुमैरा जो समुंदर पाट के खजूर का पेड़ की तरह तो पूरा एक, उसको उन्होंने डिले कर दिया था, उसमें उनका बहुत नुकसान हुआ था, बहुत सारे इन्वेस्टर चले गए थे।
आप क्या करते हैं दोस्त? ट्रैवल का एजेंट, ट्रैवल का काम है आपका, बताया था आपका ट्रैवल का काम है।
मैं मेरा ट्रैवल्स का काम है। एक चीज़ और मैं ऐड करना चाहूँगा इसमें, वो उस टॉपिक पे कि हिंदू मुस्लिम दोनों बराबर जाते हैं कि नहीं। मैं ट्रैवल्स का काम करता हूँ, सेवेंटी टू थर्टी है, सेवेंटी परसेंट नॉन मुस्लिम है, थर्टी परसेंट मुस्लिम है। अगर आप टोटल हाँ थर्टी परसेंट मुस्लिम, अगर आप टोटल आबादी जोड़ें भाई ज़्यादा नॉन मुस्लिम है, मुस्लिम कम है पॉपुलेशन में भी।
सेवेंटी परसेंट नॉन मुस्लिम है। हाँ हाँ,
वैसे ही जो लोग जाते हैं तो सौ लोग नॉन मुस्लिम हैं, तीस परसेंट मुस्लिम हैं।
अच्छा,
हाँ, क्योंकि अगर आप पूरा उस डाटा को देखेंगे, ख़ासतौर से गल्फ़ के पूरे हिस्से का, तो यहाँ पे जितने भी मुस्लिम जाते हैं वो ज़्यादातर अपने किसी रिलेटिव या किसी जानने वाले के थ्रू जाते हैं। नॉन मुस्लिम बहुत सारे ऐसे हैं जो ट्रैवल एजेंट के थ्रू जाते हैं या कोई किसी वीज़ा ख़रीद के, हाँ ज़रूरी नहीं कोई जानने वाला हो या ना हो, वो ये रिस्क भी लेते हैं।
पूरा पैक बुक करके गए।
लेकिन मैं टिकट काम करता हूँ तो ज़्यादातर mostly seventy percent non Muslim ही रहते हैं टोटल आबादी में।
अच्छा, और ये क्या होता है, क्या बार बार लोग दुबई जाते क्यों हैं? क्या पैसा कमाने ज़्यादा मिलता है पैसा वहाँ पे, या एक्सचेंज रेट अच्छा है, क्या रीज़न क्या है?
दो वजह हैं।
देखिए, यहाँ पे मैं आपसे कह रहा हूँ, यहाँ पे कोई काम है नहीं, आदमी क्या करेगा, जाता है।
हाँ
जैसे एक आदमी गया, एक गांव से दस आदमी गए, तो अब उस गांव के जितने लोग हैं धीरे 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 माइग्रेट करके कमाने के लिए गए, सिर्फ कमाने के लिए जाते हैं, कोई कोई रीज़न नहीं है उनका।
बाकी कोई नहीं, कोई रीज़न नहीं, सिर्फ
दो साल मल्टीपल वीज़ा ऐसा नहीं होता है कि उनका खाली ट्रैवलिंग का वीज़ा है, उनका टूरिस्ट वीज़ा भी नहीं होता है। मेरे ख्याल से नाइन्टी परसेंट लोगों का सर्विस वीज़ा है, वहाँ पे जॉब करते हैं वो लोग, चाहे दुबई में हो, चाहे सऊदी में हो, कतर में हो, कहीं भी हो। और ये जो हिंदू मुस्लिम की एक तो सबसे बड़ा मसला ये है ना कि Azamgarh को ये कहा जाता है कि मुस्लिम बाहुल ज़िला है, ऐसा कुछ नहीं। यहाँ अभी भी रेशियो जो है सेवेंटी थर्टी का है। ये तो खाली अब दिखाई देता है कि आप Saraimeer में खड़े हैं, Saraimeer का आप रेशियो उठा लीजिए, Saraimeer में भी हिंदू ज़्यादा है, मुसलमान कम है। लेकिन यहाँ भी ये एक सबसे बड़ा अच्छाई ये है, यहाँ पे कोई क्लेश नहीं है, हिंदू मुसलमान के बीच में कभी आप क्लेश नहीं सुनेंगे।
हाँ, ये तो मुझे कोई बता रहा था कि क्लेश नहीं है क्योंकि सबका पैसा, सबका व्यापार एक दूसरे से जुड़ा हुआ है।
एक दूसरे से सब लोग, हाँ, एक सब एक, एक दूसरे सब लोग जुड़े हुए हैं, हिंदू मुस्लिम हम लोग यहाँ एक दूसरे जुड़े हुए हैं, एक, एक दूसरे के हम लोग का आना जाना खाना अलग है कह लीजिए, खाली मतलब एकदम बहुत करीबी मामला एक दूसरों से है।
व्यापार भी जुड़ा हुआ है,
और जिसे अब अब भाई हर जगह अच्छे आदमी ख़राब आदमी है, उनको तो कोई नहीं जोड़ता, मगर अच्छे आदमी हम लोग केयर करते हैं सबका। और सबसे बड़ी चीज़, जैसे हम लोग दुबई कारोबार के लिए यहाँ से जाते हैं तो वहाँ पे जैसे पैसा एक तो ज़्यादा मिलता है, ज़्यादा मतलब अगर वहाँ लेबर की काम करता आदमी तो उसको पंद्रह सौ दरहम कम से कम मिलता है।
या मान लीजिए यहाँ पे किसी काम के लिए सौ रुपये मिल रहा है, वहाँ पे कितना मिलेगा उसी काम के लिए?
पंद्रह सौ दरहम का, हाँ, आ, कम से कम जैसे अगर जिस काम के लिए यहाँ पे आ, उस तरह लेबर का काम तो डेली समझ लीजिए कि पंद्रह सौ और दो हज़ार दरहम लेबर को मिल जाता है। दो हज़ार का मतलब चालीस हज़ार रुपये महीने हो गया, और वो काम यहाँ करेंगे हम दस हज़ार नहीं पाएंगे जी।
गारंटी भी नहीं है ना कि आपको
हाँ, और और
काम भी नहीं मिलेगा,
गारंटी भी नहीं है ना कि मिलेगा
हाँ
काम भी यहाँ नहीं ना है, यहाँ पे काम भी नहीं है, उसका आधे से कम पैसा है, और फिर वहाँ पे आसानी से आदमी लाख पचास हज़ार खर्च करके चला जाता है, तो उसके वहाँ पे कुछ ना कुछ गारंटी है कि कुछ ना कुछ मिलेगा उसको।
काम का।
और वीज़ा वीज़ा कैसे मिलता है वहाँ का
वीज़ा ट्रैवलिंग का, जैसे ट्रैवलिंग का तो अलग आता है, और परमानेंट वीज़ा जो होता है वो दो साल का होता है। एक बार एक बार वीज़ा आप लगवा ली तो जिसे इंडियन खर्च आएगा आपका ज़्यादा से ज़्यादा एक लाख रुपया मान लीजिए।
वीज़ा में?
हाँ, तो आप दो साल रह सकते हैं वहाँ किसी काम के लिए। अब मिसाल के तौर पर जैसे हम लोग के पास शॉप है, एम्ब्रॉयडरी काम होता है, कपड़े पे आ, सिलाई का काम, तो जो हम लोग यहाँ काम करने वाले हैं तो हम लोग उनको सैलरी देते हैं पंद्रह सौ अट्ठारह सौ दरहम। तो अट्ठारह सौ दरहम मतलब आज की डेट में आ, अगर बीस रुपये के लिहाज से जोड़ेंगे तो छत्तीस हज़ार रुपये हो गया। तो छत्तीस हज़ार में जीवन अपन अच्छे से आदमी का गुजारा हो जाता है यहाँ घर पे। वही आदमी यहाँ काम करेगा उसका दस हज़ार नहीं कमा पाएगा।
तो जाहिर सी बात है तो अच्छा ज़्यादा कमाने के लिए लोग वहाँ जाते हैं।
अच्छा, और कितने कितने महीने महीने में तो आ नहीं पाते होंगे, ऐसा कि हर महीने घर चले आए।
जी नहीं, दो साल का वीज़ा रहता है, दो साल में लोग आते हैं और छः महीने की छुट्टी मिलती है। तो कुछ लोग छः महीने में जाते हैं, कुछ लोग छः महीने से पहले भी चले जाते हैं, अपने ज़रूरत के लिहाज से आते जाते हैं।
अच्छा, दो साल काम किया मतलब छह महीने की छुट्टी मिल गई, फिर यहाँ चले आए।
हाँ, छुट्टी मिलती है। हाँ।
चार महीने, तीन महीने, तीन महीने, चार महीने, पाँच महीने रह के जाते हैं।
जो होती है उसकी सैलरी नहीं मिलती है, वो पे, पेड नहीं रहती है।
हाँ।
वो छुट्टी जो है वो अनपेड रहती है कि आपको अपने उस पर खर्च पे आना है। लेकिन मजबूरी है कि हमारे पास कुछ काम ही नहीं है, हम जाना है, हमको क्या करेंगे, यहाँ रहेंगे।
अच्छा, दुबई के बारे में दो तरह की, पता नहीं आप लोग में से कितने लोग गए मुझे नहीं पता दुबई, लेकिन दुबई के बारे में दो तीन तरह की कहानियां हैं। एक तो लोग बताते थे, अभी भी पता नहीं कहीं कहीं यह सुनने को मिलता है कि दुबई में पैसा हवा में उड़ता है। अच्छा, हाथ उड़ाओ पैसा हाथ में आ जाएगा। हाँ, और एक कहानी एक कहानी उड़ती है कि दुबई में मजदूर दुबई में मजदूर एकदम बंक बेड में, एक, एक पूरे बड़े से हॉल में बंक बना हुआ है, उसी में सब मजदूर सो रहे हैं।
हार्ड वर्किंग
पैसा भले ही ज़्यादा है लेकिन रहन सहन बड़ा वैसा किस्म का है।
नहीं नहीं, आप
है ऐसी स्थिति क्या है असली में? मैं नहीं गया हूँ इसलिए मैं जानना चाह रहा हूँ।
कुछ थोड़ा बहुत सच्चाई भी है कि जिसको कहते हैं कि बहुत सारी जगहों पे ऐसा होता है, बंधुआ मजदूरी जिसको कहते हैं, कमरे में है वहीं काम कर रहे हैं, वहीं खा रहे हैं, वहीं सो रहे हैं। लेकिन ऐसा बहुत ज़्यादा नहीं है, थोड़ा बहुत है। और पैसा हवा में नहीं उड़ता, बहुत मेहनत की कमाई है। अगर आप वहाँ कभी जाने का मौका मिले, कभी देखने का मौका मिले। एक ये है कि वहाँ पे कोई सोशल लाइफ नहीं रहती उनकी, तो कमरे में हैं, खा रहे हैं, काम कर रहे हैं, उनको भी पता है हम कमाने के लिए आए हैं। तो काफ़ी मेहनत का पैसा है और काफ़ी जो है वो जिसको कहते हैं कि स्ट्रगल करके कमाते हैं, और काफ़ी पैसा लगा के एक्चुअली जाते हैं वहाँ पे। हाँ, और वीज़ा लिया, टिकट लिया, और उसके बाद वो वहाँ गए, फिर वहाँ वीज़ा लगवाने का पैसा, और उस, फिर उसके बाद फिर आने जाने का जो टिकट का खर्चा है, वो मेहनत की कमाई है। और उसका उन्होंने वो काफ़ी दो चार महीने तो वो उनका पैसा भरने में चला जाता है, दो चार महीने की सैलरी उनकी हवा में नहीं उड़ता है। हाँ, आप इन्वेस्ट करेंगे तब ना पैसा कमाएंगे। लेबर, स्किल्ड लेबर कैसे हवा में पैसा उड़ता हुआ पकड़ेगा? आपका वहाँ कारोबार होगा
तुम बात गुरु बातचीत की शुरुआत में तुम बता रहे थे कि पैसा इधर से उधर जो होता है, स्किल लेबर और नॉन स्किल लेबर दो ही तरह के लोग जाते हैं।
मोस्टली मोस्टली।
अच्छा
और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनका अपना कारोबार भी है, यहीं के हैं।
अच्छा,
हाँ, लेकिन आप नंबर में अगर आप
वहाँ पे लेबर का काम किया, फिर जाके वहाँ पे ग्रोथ किया उन्होंने, मेहनत की। लेकिन पहले तो जाके उन्होंने मेहनत की है, ऐसा नहीं है कि जाके यहाँ से पैसा लेके गए वहाँ लगा दिया, ऐसा।
दुबई में तो मेहनत करने के बाद पैसा मिल भी जाता है। इंडिया की ऐसी सरकार के यहाँ काम भी करते हैं और मजदूरी भी नहीं मिलती है।
क्या नाम क्या आपका?
अजय कुमार गौतम नाम है, ठीक है।
हाँ ये बताइए।
हम लोग यहाँ काम करते हैं, मजदूरी करते हैं। पहले कांग्रेस सरकार थी, हम लोगों को कुछ नहीं, अगर बनाती नहीं थी तो बिगाड़ती भी नहीं थी, हम लोग अच्छे से कमाते खाते थे। जब से भाजपा सरकार आई, सिर्फ जनता नहीं कोई कहती कि नहीं वो हिंदू है वो मुस्लिम है, जनता आपस में मतभेद नहीं करती, सरकार खुद आपस में मतभेद करवाती है।
ठीक है ना। यहाँ की सरकार और हम लोगों को जो हम लोग अपने से कमा रहे हैं, जब बालू ईंट गिट्टी का हर चीज़ का रेट महंगा हो जाएगा तो लोग मकान का निजीकरण जो बंद वो करवाते हैं, मकान का बनवाते हैं, वो लोग नहीं बनवा पाएंगे। आज के दो या तीन महीना पहले ऐसी स्थिति थी यहाँ की यूपी की कि किसी के पास खाने के लिए लेबर तीन महीने दो महीने घर में बैठे थे, किसी के पास खाने के लिए रोटी तक नहीं था कि, और वो सोचे कि अगर मैं नया कपड़ा खरीद लूँ, कपड़े की उसके पास व्यवस्था नहीं थी। ठीक है, इससे पहले मेरी उम्र तीस पैंतीस साल है, मैं भी फील्ड में घूमता हूँ, बाजार जाता हूँ, लोगों से नात बात हर जगह जाता हूँ। कभी ऐसी बुरी स्थिति कांग्रेस की सरकार में नहीं आई थी जितनी भाजपा की सरकार में इतनी बुरी स्थिति आई है। लोगों को रोटी कपड़ा मकान के लिए मजबूरी सरकार कर दी है।
लेकिन वो बोलते हैं कि भाई हम तो मजदूरों को, भाई सुन तो लो भाई, वो तो बोलते हैं कि हम तो लोगों को अनाज दे रहे हैं, गरीबों को फ्री मुफ्त में अनाज मिल रहा है कोटे से, पाँच किलो राशन हर महीने मिलता है।
बोलने के लिए क्या है, चुप कर। हाँ, अमरीश पुरी की वो फिल्म देखे हैं ना, पहले उनको कुत्ते उनको आदत डालने दो खाने की, फ्री की आदत डालने दो, ठीक है ना।
इंस्टाग्राम रील्स देखकर आए हैं, इंस्टाग्राम पे बहुत चल रहा है आजकल ना।
मेरी बात सुनिए, ठीक है ना। नहीं अरे सच्चाई छुपती थोड़ी ना सर, सच, सच्चाई थोड़ी छुपती है। अभी क्या है, किसी हरिजन बस्ती में चले जाइए, भरौटी, मेरी बात, हाँ
क्या डायलॉग है, कोई डायलॉग है ना इस ठाकुर इनसे इनसे क, क,
पहले फ्री फ्री खिलाने की आदत डालो, फिर सिग्नेचर करवाएंगे, फिर सिग्नेचर करवाएंगे,
फ्री में उनको खाने की आदत डालो। अभी देखिए मेरी बात सुनिए, आज के दस साल पहले,
हाँ, फ्री में खाने की आदत डालो फिर सिग्नेचर करवाएंगे।
आदत डाल दो फिर सिग्नेचर करो।
हाँ
आज के दस साल पंद्रह साल पहले जो यहाँ लोग लुधियाना मुंबई जाते थे, फ्लैट काम करते थे, कढ़ाई का काम करते थे, सब कंप्यूटराइज हो गया, सब काम बंद हो गया। पहले लोग आते थे, छः महीना काम चलता था, छः महीने आराम से घर में बैठ के खाते थे। वहाँ का भी शहरों का भी बुरा हाल है, और देहात का जो दिहाड़ी मजदूरी था, अब बताइए पेट्रोल इतना महंगा होता जा रहा है, पहले की तरह लोग फिर साइकिल चलाना चालू कर दें, पहले की तरह लोग बैल रखना चालू कर देंगे। इस सरकार बीस सरकार में तो नहीं, कांग्रेस सरकार में तो ऐसी नहीं हो रही थी। हाँ, अब मजबूर हो जाएंगे हम क्या करें। अगर आपको मैं कहूँ कि जाके आप रेलवे जो है फाटक पर या रेल की पटरी पर कट जाइए तो आप कटेंगे? रेल की पटरी पर कौन लोग कटते हैं? अगर मैं कहूँ कि आप आत्महत्या कर लीजिए तो आप आत्महत्या करेंगे? नहीं करेंगे। मजबूर लोग करते हैं, बेबस लोग करते हैं, या उनको ब्रेज ब्रेन हैमरेज हो जाता है, पागल लोग करते हैं, या वो मजबूरी बस जाएं।
अच्छा ये बताइए
ये सरकार इतनी मजबूर कर दी है कि लोग आत्महत्या करने के लिए भी मजबूर हैं।
अब, अच्छा ठीक है, मेरी बात सुनो, आप कांग्रेस और भाजपा कर रहे हो क्या, मतलब केंद्र सरकार की बात कर रहे हो जो दिल्ली में बैठी है?
केंद्र सरकार, राज्य सरकार, दोनों सरकार भ्रष्ट हैं।
अच्छा, और किसकी सरकार में काम बढ़िया हुआ?
हाँ देखिए, यहाँ माया की सरकार थी, सपा की सरकार थी, कुछ नहीं हम लोग कर रहे हैं। हमको हमको थोड़ी ना ताजमहल थोड़ी बनाना, हमको रोटी कपड़ा मकान चाहिए, अच्छे से हम जी सके, रोड पे चल सके, हमको आज़ादी चाहिए, और क्या चाहिए। सरकार हमारा घर बनवा के थोड़ी ना देगी। जो हमारा बिजनेस चल रहा है, हमको कम से कम अच्छे से कमाने खाने तो दे।
बोलिए।
हमको अच्छे से कमाने, जैसे हमारा दिहाड़ी है, अगर हम तीन सौ की नौकरी कर रहे हैं, तीन सौ की दिहाड़ी कर रहे हैं, तो वही हमारा तीन सौ मिल जाए, हम उसी में खुश रहेंगे। हमें अंबानी थोड़ी बनना है।
हमको तो हम गाँव दिया Saraimeer, बटवा माजी, ये सब घूम के रहना है, हमको अंबानी थोड़ी बनना है।
अच्छा आदिल, आप बता रहे थे, आप लोग बता रहे थे कि यहाँ पे ट्रेड यूनियन नहीं है लेकिन वेस्टर्न यूनियन है। मतलब ये बहुत बड़ी बात है कि यहाँ पे कोई ट्रेड यूनियन नहीं है लेकिन वेस्टर्न यूनियन मनी ट्रांसफर वाला जो है वो होता है। इतनी
देखिए जो है यहाँ से ट्रैवलिंग करके बाहर जा रहा है, हिजरत कर रहा है, तो ट्रेड यूनियन की यहाँ ज़रूरत ही नहीं है। आप हर गांव में जाएंगे तो आपको मिलेगा कहाँ भैया, लुधियाना है, पंजाब है, मुंबई है, दिल्ली है, सूरत है, गुजरात है। यहाँ पे कोई काम ही नहीं है। पूरे Azamgarh में आप उठा के दिल्ली एक इंडस्ट्रीज नहीं है Azamgarh में, कोई इंडस्ट्री आज से नहीं, जब से आज़ादी है कोई इंडस्ट्रीज है ही नहीं यहाँ पे,
कोई सांसद, कोई विधायक, कोई भी कुछ नहीं किया इसके लिए,
कोई नहीं। कोई आप यहाँ की निधि का उठा के देख लीजिए, लोगों की जो निधियाँ आई हैं अरबों खरबों में आई हैं, क्या खर्च हुआ। ये यहाँ पे ना नाली, नाली हमको अपने से बनवानी है, गवर्नमेंट नाली में ये सब
ये नाली जो देख रहे हैं आप, ये हमने बनवाई है, गवर्नमेंट ने यहाँ नाली तक नहीं बनवाई है। ये दोनों तरफ ये हमने बनवाया है, हमने ले जाके गिरा दिया, वो बह रहा है रेलवे वाली जमीन में। बहुत बुरी स्थिति पूरे Saraimeer नाली तक।
वहाँ बहुत बुरी स्थिति, रेलवे स्टेशन के पास आप जाएंगे इतनी बुरी स्थिति है, थाना आधा डूब गया उसमें। बरसात में पुलिस वाले जो है प्लास्टिक पहन के थाने से बाहर आते जाते।
पुलिस थाने में।
थाने के अंदर।
हाँ,
हाँ चार फुट रहता है।
और डी एम साहब डी एम साहब आए थे, उन्होंने कहा ठीक है मैं स्वीकृत कर दे रहा हूँ, लेकिन वो पानी जाएगा कहाँ? रेलवे रेलवे जो है वहाँ बगल में रेलवे है, रेलवे अपने ज़मीन में बहाने देगी नहीं। और यहाँ बहुत बड़ी समस्या पानी निकासी की है।
इतना बड़ा कस्बा है, पानी की निकासी की सम यहाँ है नहीं। आजू बाजू Saraimeer के चारों तरफ आप घूम लीजिए, कहीं ना कहीं पानी सब जमा हुआ है, बह रहा है।
जितनी पोखरी है कुल पे प्लाटिंग हो गई है, जितनी पोखरी है सब पे प्लाटिंग हो गई है, सब पे सब पे कब्जा, सब प्लाटिंग कर दी एकदम।
हाँ, जितनी पोखरी सब पे प्लाटिंग हो गया।
वो तो अलग चीज़ है, अलग इशू हो गया।
अरे नहीं नहीं, वो भी इशू है मतलब।
इशू जो पोखरी थी, पोखरी पूरे Saraimeer का जो मामला है, पोखरी कुछ कंट्रोल करती थी, लेकिन अब Saraimeer आबादी बढ़ी है तो इसका दो रास्ता है। एक रास्ता रेलवे उधर नदी का बहा है उसमें जाएगा पानी, दूसरा रास्ता इधर है, ये आगे वाला। ये दोनों रास्ते पर गवर्नमेंट ने कोई काम नहीं किया है। ये गवर्नमेंट कर सकती है, आम पब्लिक नहीं कर सकती।
हालांकि आप देखिए गवर्नमेंट को इतना फ़ायदा है यहाँ से, यहाँ के लोगों से बाहर से पैसा आता है, वो भी हज़ारों लाखों नहीं करोड़ों में आता है। वो भी यहाँ के लोग आपसे एक रुपया लिए बगैर जाते हैं, अपने दम पे जाते हैं, मेहनत करते हैं, कमा के भेजते हैं, यहाँ का रेमिटेंस बढ़ता है। मगर उसके बावजूद भी शर्म नहीं आती कि जो आपको फ़ायदा पहुँचा रहा है उसके लिए मैं थोड़ा सा काम करके दे दूँ। ये हालत है। लाइट की बहुत बुरी हालत रहती है यहाँ पे, इतनी बड़ी मार्केट है।
अच्छा, यहाँ पर वो उसका जिसके बारे में बात किया, अबू सलेम, उसका भी घर यहीं पे है ना, Saraimeer का रहने वाला है ना वो?
जी जी हाँ हाँ, इसी कस्बे कस्बे के हैं, कस्बे के हैं, हाँ Saraimeer कस्बे।
हाँ, यहीं के। कहाँ पे घर है उनका?
ये अंदर आधा किलोमीटर से कम ही होगा। ये अंदर मेन पठान टोला बोला जाता है मोहल्ला, उसी में उनका घर है।
अच्छा, और घर पे कोई रहता है उनके अभी?
हाँ, भाई वगैरह हैं उनके, उनके भाई और भाई लोग रहते हैं।
उनके भाई लोग हैं, परिवार वाले रहते हैं।
हाँ, परिवार पूरा है उनका। हाँ हाँ,
अच्छा अच्छा, आप लोग बता रहे थे हमको कि पहले यहाँ पे अबू सलेम आना आना जाना रहता था, किसी को पता ही नहीं था कि गुंडा वंडा या ऐसा कुछ है उसके ऊपर आरोप।
नहीं नहीं, कुछ नहीं, यहाँ कोई उनका ऐसा कुछ मामला नहीं है कि यहाँ पे कोई उनसे डरे या घबराए।
हाँ हाँ
जो भी मामला उनका बम्बई या अपना होगा, लेकिन यहाँ कोई उनका कोई ऐसा मामला नहीं है।
हाँ, यहाँ पे कोई मामला नहीं है।
नहीं नहीं, कोई मामला नहीं। उनके भाई लोग यहीं आगे दुकान है, रेस्टोरेंट है, इंडियन रेस्टोरेंट उनके भतीजे का है।
हाँ, अच्छा,
हाँ, सारे लोग हैं, तो उनके कोई दिक्कत नहीं उनसे।
कब पता चला आप लोगों को कि यार Azamgarh का नाम इस इस वजह से भी बदनाम हो रहा है?
गुलशन हत्याकांड हुआ था, गुलशन कुमार हत्याकांड हुआ था।
हाँ, टी सीरीज वाले गुलशन कुमार का।
जी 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 तो उनमें उनका नाम आया था, तब हम लोगों को भाई, तब मैं बहुत छोटा था, लेकिन सुनता हूँ जो वही तो उन्नीस सौ तिरानवे के आसपास जो भी हुआ था गुलशन हत्याकांड, तभी से उनका नाम सुर्खियों में आया।
जी जी जी, हाँ
तभी के लोग, तभी लोग यहाँ जाने भी कि मतलब इस तरीके।
तभी तो लोग जाने भी नहीं, तो हम लोग जानते भी नहीं कि वो गुंडे हैं।
अच्छा, लेकिन लोग पहचानते थे एरिया में उनको?
हाँ, सबसे बड़ी बात यही है ना। नहीं पहचाने मतलब आना जाना था, तो जिधर घर तो है ही है।
नहीं ठीक है, मतलब एरिया में जानने जानने वाले लोग थे उनको।
हाँ, जानने वाले थे।
इतने ही जानने वाले थे कि वो एक मोटर मैकेनिक के यहाँ काम करते थे,
मोटर मैकेनिक क्या?
मोटर मैकेनिक के यहाँ काम करते थे। तो एरिया में जैसे ये हमारे पड़ोसी हैं, हम जानते हैं इनको, जाहिर सी बात है जानेंगे, छोटी सी बाज़ार है, जानेंगे। लेकिन सबसे बड़ा जो मसला है कि Saraimeer के अतराफ़ के लड़के जो है, वह जो यहाँ के लड़के हैं, यहाँ पे दो मदरसे बहुत बड़े हैं।
अच्छा
जो सबसे बड़ा मदरसा है मदरसतुल इस्लाह, इसके लड़के पूरी दुनिया में आपको मिलेंगे।
अच्छा,
उसकी वजह से नहीं Saraimeer मशहूर हुआ, लेकिन अबू सलेम की वजह से मशहूर हो गया। आपको तुर्की में, मसर में, सऊदीया में बड़े बड़े स्कॉलर आपको Saraimeer के मिल जाएंगे, इसी मदरसे के पढ़े। लेकिन उसके बारे में कभी किसी ने चर्चा नहीं की कि Saraimeer का नाम इससे होना चाहिए।
चलिए आप बताइए, आपके पास मौका है, आप बताइए Saraimeer का नाम किस वजह से होना चाहिए, आपके पास मौका है सर।
Saraimeer के नाम Saraimeer बगैर कुछ, कोई किसी संसाधन के बगैर यहाँ के लड़के पढ़े लिखे बाहर गए। जो यहाँ का मजदूर था, जो नहीं पढ़ा लिखा था, वो भी बाहर गया, मुल्क के लिए लाके कुछ ना कुछ दिया उसने, मुल्क से कुछ नहीं लिया उसने, सिर्फ नाम लिया हिंदुस्तान का, लेकिन उसका नाम नहीं हुआ। Saraimeer को किससे पहचाना गया? अबू सलेम से पहचाना गया। आप जाइए मदरसुल इस्लाह पे, आपको welcome वो लोग करेंगे और आपको लगेगा वहाँ आपको पूरी तारीख बताएंगे कौन कौन लोग थे। शिबली नोमानी ने इसकी बुनियाद रखी इस मदरसे की, शिबली कॉलेज है, उनका भी यहाँ पे वो कंट्रीब्यूशन रहा और बड़े बड़े स्कॉलर निकले हैं।
शिबली कॉलेज इनके नाम है ना।
मैं एक मिसाल दूँ, जो इंडियन एम्बेसडर टू सीरिया है इस वक्त, वो इसी मदरसे के पढ़े हुए हैं।
अच्छा, जो मौजूदा एम्बेसडर है।
हाँ, और दिल्ली में आप किसी भी एम्बेसी में चले जाइए, यहाँ के मदरसे के पढ़े हुए लड़के वहाँ ट्रांसलेशन का काम कर रहे हैं। अस्सी लड़के जो लास्ट ईयर सेमिनार हुआ था, अस्सी लड़कों को आइडेंटिफाई किया गया था जिन्होंने पी एच डी कंप्लीट की अपनी। मैं हायर स्टडीज़ की बात कर रहा हूँ। इंडिया में जितनी टॉप यूनिवर्सिटीज़ हैं, बाहर में अगर आप चले जाएंगे, ख़ासतौर से सऊदी में जो मदीना यूनिवर्सिटी है, जामिया अज़हर मिस्र में है, तुर्की में हैं। बहुत सारे लोग जब पाकिस्तान पहले जाते थे, पाकिस्तान में बहुत बड़े लोग यहाँ से पढ़े लिखे पढ़ के गए थे। उसके अलावा यहाँ पे आप अगर देखेंगे जो इनका आ, इंडिया में ख़ासतौर से जो हायर रैंक है, आप देखेंगे डिफेंस में जो ट्रांसलेटर हैं, जो आपकी फॉरेन मिनिस्ट्री है, मैं नाम लेके बता सकता हूँ अगर ज़रूरत हो, वहाँ पे यहाँ के पढ़े हुए लड़के काम कर रहे हैं इस मदरसे के। ये मामूली कंट्रीब्यूशन नहीं है कि एक मदरसे का पढ़ा बड़ा पढ़ा हुआ लड़का इतनी हायर लेवल पे जाके वहाँ पे कम्पीट कर रहा है, वो भी ऐसे लोगों के साथ काम कर रहा है कि जो इंडिया के टॉप लोग हैं। और आप देखिए कि Aligarh university, Jamia, J N U, Allahabad university, यहाँ पे यहाँ के पढ़े हुए लड़के प्रोफेसर हैं, लेक्चरर हैं, असिस्टेंट प्रोफेसर हैं। और लगातार हर साल अगर आप चेक कर लेंगे, कम से कम ऐसे लड़के हैं जो यहाँ से पढ़ के जाते हैं, इसमें से नब्बे परसेंट ऐसे हैं जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी का एंट्रेंस एग्ज़ाम क्रैक करते हैं, वहाँ एडमिशन लेते हैं। और मैं सिर्फ ये नहीं कर रहा हूँ कि यहाँ से जाकर रिलीजियस स्टडी करते हैं, सोशल साइंस, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, सारे सब्जेक्ट में, सोशल वर्क में, हर डिपार्टमेंट में वो जाके पढ़ाई करते हैं, फिर वहाँ से अपनी क्या नाम है मास्टर डिग्री और पी एच डी कंप्लीट करते हैं।
अच्छा, एक समय था जब पास में ही संजरपुर है ना, तो संजरपुर से बहुत सारे अरेस्ट होते थे, ठीक है। एक मॉड्यूल सामने आया था जिसका नाम था इंडियन मुजाहिदीन करके, आप लोगों अगर ध्यान में हो। और संजरपुर से खचिया के भाव अरेस्ट किए जा रहे थे, कई सारे लोग अरेस्ट हुए, कई सारे लोग गए जेल में गए, अभी भी कई सारे लोग जेल में है, कई सारे लोग बेल में बाहर आए। उस समय क्या माहौल था यहाँ पे, इस समय क्या बातचीत होती रहती थी azamgarh में? क्योंकि बार बार जब पॉलिटिकल रैली होती है azamgarh में तो आ, आतंक का गढ़ टाइप के, कोट एंड अनकोट आतंक का गढ़ कहा जाता है, पॉलिटिकल नेता वगैरह अपनी भाषा में कहते हैं, सबकी अपनी अपनी भाषा है। उस दौरान azamgarh में क्या माहौल था, क्या होता था, कोई बता सकता है? आप बताइए सर।
azamgarh संजरपुर यहाँ से पाँच किलोमीटर पे है, आप जाएंगे तो पाँच किलोमीटर पे।
हाँ,
एक छोटा सा गांव है, चंद लड़के उसमें से हुए, लेकिन इस कदर azamgarh को बदनाम किया गया। क्या ये मेरा पड़ोसी है, क्या नाम है? हाँ, सुनील यादव। ठीक है, मैंने गुनाह किया है ना, मुझे आप कहिए ना, इसको क्यों कहेंगे? पूरा azamgarh को आप आतंकवाद की नर्सरी कह देंगे आप? उसी azamgarh में शिबली नोमानी भी हुए थे ना, और न जाने कितने स्कॉलर आज की डेट में हैं azamgarh में, जहाँ बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटियों में पढ़ा रहे हैं। तो क्या सारे लोग, पूरा azamgarh आतंकवादी है?
कैफी आजमी यहीं के थे।
कैफी आजमी, अब बहुत लोग हैं गिनाने के लिए, पढ़े लिखे की लिस्ट अगर देना चाहेंगे तो हम नहीं दे पाएंगे azamgarh की, इसलिए कि हमने अपने बल पे पढ़ा है, गवर्नमेंट की कोई हमको मदद नहीं मिली। जितने मदरसे हैं हम चला रहे अपने कंट्रीब्यूशन से, पाँच रुपये दस रुपये दे के चला रहे। और अच्छा, उस मदरसों में ऐसा नहीं है कि सिर्फ मुसलमान पढ़ते हैं, सारे मदरसों में आपको हिंदू पढ़ेंगे। यहाँ पे azamgarh में जो पुराने लोग हैं वो सारे लोग उर्दू जानने वाले हैं, इसलिए कि यहीं की लैंग्वेज है उर्दू, हिंदुस्तान की लैंग्वेज है ना उर्दू।
तो उसके लिए आप सबको कहना, इतना डरा दिया गया था कि पाँच बजे लड़के हम लोग अंदर चले जाते थे, सब लोग घर में।
चार वही नौ आठ नौ आठ
दो हज़ार आठ दो
दो हज़ार आठ में,
नौ नौ के समय था
हज़ार आठ
हाँ आठ में
वो ना।
जी।
कोई नहीं पूछने वाला था, कोई नहीं आता था पूछने के Azamgarh के क्या हाल है। कोई जो भी बाहर निकलता था उससे ये नहीं पूछा जाता था कि तुम हिंदू हो कि मुसलमान हो, तुम बाहर हो तो आ, आपको टॉर्चर ही करना है। पुलिस एक वो बना दिया गया, माहौल बना दिया गया। आप जाइए कोई संजरपुर में अभी आप गुजरेंगे यहाँ से पाँच किलोमीटर मार्केट है, कुछ नहीं है भाई। मैं मुजरिम मैं हूँ ना, अगर मैंने मर्डर किया है तो मेरे साथ ये खड़े हैं, ये भी मर्डरिस्ट हो जाएंगे, ये भी मर्डरिस्ट हो जाएंगे। मुझ पर चलाइए ना आप केस और उसको सिद्ध करिए ना आप। अच्छा, उससे पहले के जितने केसेस थे सारे में सा, जितना भी केस चला है सब में लोग बरी हो रहे हैं, पंद्रह साल, बीस साल, पच्चीस साल। उनके लिए क्या है? मेरी ज़िंदगी तो आपने ख़राब कर दी इसलिए कि मैं मुसलमान हूँ। सिर्फ जुर्म यही है ना, बाकी क्या जुर्म है भाई? पढ़े लिखे लड़के थे, जितने लोग पकड़े गए हैं कोई एक परसेंट दो परसेंट भी केस ऐसा नहीं है कि जिसमें उनको सिद्ध किया गया हो कि हाँ इनके ये इनके ऊपर केस लगा। अब जिन जिन पुलिस वालों ने उनको पकड़ा उनके लिए
बाटला हाउस बाटला हाउस के अक्यूज तो सैफ सैफ नाम था या क्या नाम था उन, कई लोगों का अरेस्ट यहाँ पे हुआ ही है।
कई लड़के थे उसमें सैफ जी
उनके पिताजी शायद सपा के नेता भी हैं यहाँ पे।
जी।
हाँ हाँ
हाँ, वही संजरपुर के हैं, संजरपुर के हैं वो जी।
सर आपका क्या नाम है?
मुनीम शेख।
एक सेकंड। हाँ क्या नाम है सर आपका?
मुनीम शेख।
क्या करते हैं सर आप?
हम बेंगलोर रहते हैं अपने बिजनेस के हिसाब से।
बेंगलोर रहते हैं।
यह मेरा वतन है, गांव है, मेरा गांव है
अच्छा, ये आपका गांव है। हम लोग बस यहाँ बातचीत कर रहे थे इस Saraimeer के बारे में, यहाँ की इकॉनमी के बारे में कि पैसा कैसे कमाते हैं लोग, कैसे पैसा आता है।
जी।
कुछ लोग बताए कि एक दिन का करोड़ों का टर्नओवर है पूरे Saraimeer का और काम धंधा कुछ होता है।
है इन लोग के लोग बाहर रहते हैं, वहाँ से कमाते हैं, मेहनत करते हैं, मेहनत की पर कमाते हैं। ऐसा नहीं कि यार टर्नओवर टर्नओवर तो पूरे हिंदुस्तान का बिगड़ गया है। आप Saraimeer की क्या बात कर रहे हैं? एक गांव का टर्नओवर बिगड़ गया, एक नौजवान, एक गरीब खाने को मोहताज हो गया है। और दूसरी चीज़ है, मैं आपके चैनल का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ, आप अपनी बातें पब्लिक में बताते हैं। दूसरी बात यह है, आप ये कह रहे हैं Saraimeer का जो भी मैटर है, एक छोटा सा केस आमिर खान के पास कितना हीरो निकलती है, सौ ग्राम।
किसका? आमिर खान का?
अरे शाहरुख खान सौ ग्राम, आर्यन खान के सौ ग्राम पे वो जाता है कोर्ट।
शाहरुख खान के बेटे के बाद आर्यन खान।
आप अडानी के पोर्ट पे कितने एक एक लाख पचहत्तर हजार करोड़ की हीरोइन तेल का पाउडर करके आता है, उसका कुछ नहीं मीडिया में आता। कोई मीडिया लाया? कोई जाना आज तक? कोई नहीं।
हम लोगों ने रिपोर्ट किया सर, हम लोगों ने
आपने दिया ना, इसलिए आपका शुक्रिया अदा कर रहा हूँ ना। आप जैसे चैनल अगर हिंदुस्तान में हो जाए, ये नौबत नहीं आवे।
आर्यन खान और आर्यन आर्यन खान के पास शायद
अब ये अब ये अडानी क्या बोल रहे हैं, ये मेरा मैटर नहीं है, मैं तो पोर्ट इंचार्ज हूँ। सिक्योरिटी किसकी है? अडानी को, अडानी की अगर सिक्योरिटी तो हिंदू हिंदुस्तान गवर्नमेंट की है ना। कोई मीडिया, कोई पेपर, आर्यन खान का मैटर पूरा हिंदुस्तान जान गया, अडानी का मैटर कोई नहीं जाना।
और आर्यन खान के पास, हाँ हाँ, आर्यन खान के आर्यन खान के पास हीरोइन थी भी कि नहीं या ड्रग्स थी भी नहीं, ये भी अभी नहीं साबित हो सका है।
वही वो प्रूफ नहीं है ना, ये भी नहीं साबित हुआ, लेकिन वो सर्फ कर रहा है बेचारा, क्योंकि मुस्लिम है ना, तो मुस्लिम है, नाम नाम एक, एक मुस्लिम है, हम मानते हैं उनको मुस्लिम है, हमारा भाई है।
नहीं, मुस्लिम होना, sir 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 मेरी सर मेरी बात सुन लीजिए, सर मेरी बात सुन लीजिए। वो आपका भाई है या मेरा भाई है, इससे तय नहीं होता कि उसका धर्म क्या है। मैं आपको थोड़ा सा करेक्ट करने की कोशिश कर रहा हूँ।
हाँ
आर्यन खान, पहले तो मैं तो आर्यन खान को मानता हूँ कि भाई आर्यन खान शाहरुख खान के बेटे हैं, ठीक है, वो उनकी पहली आइडेंटिटी वो है, लोग जानते हैं।
जी, हाँ हाँ,
जो आर्यन खान अगर शाहरुख खान के ना बेटे होते, अगर सुनील यादव के बेटे होते, तो शायद इतना लोग नहीं प...
सुनिए सर, सुनिए जी, हाँ
सुन तो लीजिए सर मेरी बात, इतनी बात इतनी बात नहीं होती, क्योंकि जाहिर सी बात है बड़ा नाम है तो हल्ला बड़ा होगा, इस तरह से इस तरह से चीजें होती हैं।
ना ना आर्यन खान क्योंकि मुस्लिम खान है, वर्ड खान है, ये मुस्लिम है, इसलिए इतना ये आगे हुआ है।
और अरे सर सुन तो लीजिए, सर सुन लीजिए, सर सुन तो लीजिए। और आप जो कह रहे हैं हमारा भाई है, तो हमें ना थोड़ा सा,
भाई मुस्लिम है तो भाई है सब, हम लोग आपस में जितने हिंदुस्तान के सब लोग भाई हैं, जो हिंदू है या मुस्लिम है सब लोग भाई हैं।
ठीक है सर आप क्या, हाँ आए ये बात हो रही है, मैं यही कहने वाला था कि वो हमारा भाई है, वो मुसलमान है तो हमारा भाई है।
हाँ हाँ
हमें इस लाइन से अलग हटना होगा थोड़ा, कि हमें थोड़ा सा और ज़्यादा इंक्लूसिव होना होगा, जिसका मतलब हिंदी में होता है समावेशी होना होगा, ठीक है।
सही आप कह रहे हैं।
हमें हमें देखना होगा, क्योंकि जब तक हमें ये आवाज़ जो आप उठा रहे हैं, इन्होंने भी कहा कि संजरपुर में क्या हो रहा था उसके बारे में बताया, आपने भी बताया, सर सुन तो लीजिए, सर सर सुन तो लीजिए बात, ये सब बातें हो रही है, मैं मानता हूँ उस बात को, ठीक है, मैं मैं आपकी बात को दर्ज करता हूँ, मैं आपकी बात ऑन the record ले रहा हूँ, आपकी बात दिखाई जाएगी चैनल पे हमारे।
नहीं तो सब हो चुका, संजय की बात क्या किया जाए आप जी।
लेकिन एक हस्तक्षेप जो होता है ना, इंटरफेयर जो होता है, मैं उस हिसाब से करना चाहूँगा कि हमें थोड़ा इंक्लूसिव भी होना पड़ेगा और हमें कानून को, हर बात को, हर चीज़ को कानून के दायरे पे तोलना होगा। क्योंकि आ, आज भी कहीं पे लड़ाई होती है तो बोलता है अगला एक दूसरे को, एक फिल्म का डायलॉग मैं कोट कर रहा हूँ कि भाई तुमको अदालत में देख लेंगे हम, उसको ये पता है कि अदालत में देखना है।
हाँ सही
तो हर चीज़ का हमारे पास कानून एक एक हथियार है, भले ही हम कितना एग्री और डिसएग्री करें, कानून लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज से हम भले ही आ, आ, शिकायत पालें, लेकिन लॉ तो पालेंगे ना, हम लॉ का पालन तो करेंगे ना सर।
सही, कानून तो आज जिंदा है नहीं। श्योर श्योर, हमको
हाँ हाँ
वही वही
हिंदुस्तान हमको बिल्कुल देख,
आप बताइए। हाँ
वही तो हमारे मुल्क की खूबसूरती थी कि अनेकता में एकता थी। अब आप एक रंगी चाहते हैं कि एक रंग का सारा चीज़ हो जाए, पूरा गुलदस्ता एक रंग का हो जाए, तो फिर आप उसको गुलदस्ता मत कहिए ना, फिर कहिए कि गुलाब है ये। हम ये चाहते हैं कि वही रहे, कि आप मुझसे डिसएग्री करें, मैं आपसे डिसएग्री करूं, उसके बाद भी एक साथ बैठ के खाना खा लें हम। यही हमारी सभ्यता थी ना, यही हम हम तो चाहते थे ना। ये तो हमें एकदम अलग कर दिया गया। जैसे ना, मैं इनकी बात से नहीं एग्री नहीं कर रहा हूँ कि हाँ शाहरुख खान के लड़के हैं तो हमारे भाई हैं, नहीं, ये भी मेरा भाई है, आप भी मेरे भाई हैं, हम एक मुल्क के हैं। अच्छा, इस चीज़ को जो लोग यहाँ से दुबई और सऊदी रहते हैं या गल्फ़ कंट्रियों में रहते हैं, उनसे जाके पूछिए, वो ये नहीं पूछता है कि आप यादव जी हैं, आप ठाकुर साहब हैं, आजमगढ़ से हैं, अरे हाँ
कोई नहीं पूछता,
सिर्फ इंडियन, सिर्फ इंडियन।
आओ आइए आइए।
पहला तो ये रहता है कि Azamgarh, उसके बाद फिर इंडियन, हाँ फिर
हाँ, जैसे मैं बनारस का रहने वाला हूँ ना, दिल्ली में कहीं यूपी पैंसठ की गाड़ी देख लेता हूँ, अरे भाई बनारस का, ऐसा हो जाता है।
हाँ,
हाँ,
तो ये सारी चीज़ें, इसको तो जैसे एक भाई ने कहा, वो गुप्ता जी ने, कि ये हमारे बीच में नहीं है, मैं यादव के साथ रहता हूँ, ठाकुर के साथ रहता हूँ, मेरे बीच में नहीं, लेकिन मेरे जहन में या उनके जहन में जो भरा गया है वो पॉलिटिशियन ने भरा है। हम तो जाते हैं, हमारे साथ जैसे इनके इनकी कंपनी है, ये लोग बड़ा, बड़ा काम करते हैं। अब ये यहाँ के लोग हैं, क्यों बेंगलोर में गए हैं? अगर यहाँ पे काम होता तो ये बेंगलोर क्यों जाते? ये बेंगलोर नहीं जाते ना
यही रीजन है ना सर बैंगलोर जाने का।
और क्या रीज़न है भाई? हम लोग जो अपना वतन छोड़ता है, अपना गांव छोड़ रहा है, रोजी रोटी के लिए बाहर जाता है।
भाई, कोई अपना मुल्क छोड़ेगा।
हम लोग बेंगलोर में रहते हैं, बेंगलोर में बहुत से लोग हमारे रहते हैं, विश्वकर्मा रहते हैं, ठाकुर रहते हैं। हम लोग एक यूपी के हम लोग एक कमेटी है हम लोग की, हम लोग उसमें एक दूसरे से मिलते हैं, हर लोग एक दूसरे की हेल्प करते हैं, क्योंकि हम लोग यूपी वाले हैं, सब यूपी वाले मिलते हैं एक दूसरे को, और उसी से हम लोग मिलके काम भी करते हैं। हमारा पेंटिंग का काम है, कोई कंडक्टर है, कोई सील वाले का काम करता है, कोई मार्बल का काम करता है, सब लोग हैं। अब सब लोग यहाँ से क्यों गए?
अच्छा, यहाँ से जो लोग गल्फ गए,
यही वजह है, गल्फ में जाने की यही वजह है। भाई अगर हमको यहाँ रोजी रोटी हमें नौजवानों को मिलेगी तो हम क्यों जाएंगे? अगर हमको यहाँ मिल जाएगा, हर फैसिलिटीज यहाँ मिल जाए, तो कहें कोई आदमी कोई अपना मियाँ बीबी कोई बात बच्चे छोड़ के आते बाहर।
असल में हम लोग देखिए, हम लोग तो रहते हैं ना यहाँ पे, जैसे आप घूमने के लिए जाइए, सिंगापुर जाइए तो आपको खुशी होगी, लेकिन जब हम कमाने के लिए जाते हैं ना, और जब फ्लाइट में बैठना होता है, तब ये लगता है कि यार अब क्या होगा, वापस आएंगे कि नहीं आएंगे अपने मुल्क। तो उनसे पूछिए कि जो कमा रहे हैं और दो साल के बाद आते हैं, फिर उनको मालूम है कि चार महीने के बाद मुझको फिर जाना है कमाने के लिए। अच्छा, यहाँ का एक वो है कि पहले जो जो लोग गए गांव से, वो मुसलमान जो गए उसमें से ट्वेंटी परसेंट जो हिंदू गए हैं उनको मुसलमान लेके गए हैं कि मेरे गांव का है, चलो यार वहाँ कमाओ।
वहाँ वहाँ बुला लेते हैं अपने घर के लोगों को ना।
बहुत लोगों को बुलाया,
बुलाया है हमने, ट्वेंटी परसेंट को बुलाया है।
बहुत लोगों को बुलाया भाई। एक मिनट, जो आप बोल रहे हैं भाई, मैंने जो मेरा कमेंट था, शाहरुख खान को भाई की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं बोल रहा हूँ as a Muslim as Adani.
अच्छा, आ, हाँ बोलिए बोलिए। हाँ, आप वो आप वो बाइनरी ड्रॉ कर रहे हो, वो मैं समझ रहा हूँ कि इसकी बात और क्यों, इसकी बात क्यों नहीं।
आपका रीजन देखिए, हमारा माने क्या है, आप ये मैंने कहा कि हम मुस्लिम है, मैं उसको मुस्लिम भाई समझ रहा हूँ।
नहीं नहीं,
मेरा कंपेरिजन अडानी और शाहरुख खान, शाहरुख खान के पास दो किलोग्राम हीरोइन निकलती है, पूरा हिंदुस्तान जान जाता है। अडानी के पोर्ट पे कुंटलों गिरती है, कोई नहीं जानता।
दो किलोग्राम बहुत ज्यादा होता है सर, मतलब कुछ भी, मतलब अभी वो अभी वो थोड़ा सा सब्जेक्टिव है क्योंकि वो अभी एविडेंस अभी आए नहीं है उसके, और वही बहस हो रही है टीवी पे, वही ना।
अरे दो ग्राम समझिए, सॉरी जो भी है, लेकिन मतलब पब्लिक में जान गए ना, पब्लिक में शोर है ना ये पब्लिक, तो ये इस तरह की मेंटेलिटी नहीं होना चाहिए।
हाँ, मैं वही बात कर रहा हूँ। चलिए,
हिंदुस्तान हिंदुस्तान है ना, कोई आप कलर काट के खून निकाल के देख लीजिए, कोई बता दीजिए हिंदू या मुस्लिम का तो मैं जानूँ कोई है यहाँ पे। हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सब लोग मिल के रहे हैं, मिल के रहते हैं। अल्लामा अल्लामा शिबली नोमानी का सरजमीन है, हमीदुद्दीन फर्राई की सरजमीन है। इन लोगों ने तो शिबली कॉलेज बनाया है। अब क्या शिबली कॉलेज में सिर्फ मुस्लिम बच्चे पढ़ते हैं? आज हिंदू शिबली कॉलेज जो अल्लामा नोमानी साहब ने बनाया था, शिबली साहब ने, उनकी सोच क्या थी? उनकी सोच थी कि आने वाली पीढ़ी हमारी पढ़ेगी, तो आदमी की सोच ऊंची होनी चाहिए। जब आदमी की सोच ऊंची होगी तो ऊंचा काम होगा।
चलिए, तो ये बातचीत हम यहीं पे बंद करते हैं। हमें और भी मकामों पे और दूसरे मंजिलों पे जाना है, दूसरे लोगों से मीटिंग करनी है, तमाम चीज़ें हैं, लाइंड अप हैं। और इस बातचीत पर हम आपकी राय ज़रूर जानना चाहते हैं। Saraimeer की कहानी, Saraimeer में रहने वाले लोगों की कहानी, उन्होंने क्या कहा, क्या किया, क्या सुना, क्या पाया, ये सब की बात हुई। Azamgarh में क्या हुआ, बगल वाले संजरपुर में क्या हुआ, ये सब बातें हुई हैं। और आप इस बातचीत पर अपनी राय दीजिएगा Lallantop UP पे हमारे कमेंट सेक्शन में। अपना ख्याल रखिएगा। शुक्रिया।